गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज आपके समक्ष कक्षा बारह की हिंदी की पाठ्य पुस्तक के गद्य खंड के प्रथम पाठ जो वासुदेव शरण अग्रवाल जी द्वारा प्रस्तुत निबंध है राष्ट्र का स्वरूप, उसको लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत हुए हैं। अभी तक दो वीडियो के माध्यम से आपने राष्ट्र के स्वरूप के जो तीन तत्व हैं, भूमि, जन और संस्कृति, इन तीनों तत्वों के बारे में विस्तार पूर्वक पढ़ा, जिसमें भूमि और जन की व्याख्या की जा चुकी है। तीसरा अंग जो संस्कृति है, आज हम इस वीडियो के माध्यम से उसका वाचन करेंगे और उसकी व्याख्या को समझेंगे। पहले इसका वाचन करते जा रहे हैं और तत्पश्चात इसकी व्याख्या को करेंगे, समझेंगे। राष्ट्र का तीसरा अंग जन की संस्कृति है। मनुष्यों ने युगों युगों में जिस सभ्यता का निर्माण किया है वही उसके जीवन की श्वास प्रश्वास है। बिना संस्कृति के जन की कल्पना कबंध मात्र है। संस्कृत की संस्कृत ही जन का मस्तिष्क है। संस्कृति के विकास और अभ्युदय के द्वारा ही राष्ट्र की वृद्धि संभव है। राष्ट्र के समग्र रूप में भूमि और जन साथ साथ जन की संस्कृति जन की संस्कृति जन का मस्तिष्क है। संस्कृति के विकास और अभ्युदय के द्वारा ही राष्ट्र की वृद्धि संभव है।
राष्ट्र के समग्र रूप में भूमि और जन के साथ जन की संस्कृति का महत्वपूर्ण स्थान है। यदि भूमि और जन अपनी संस्कृति से विरहित कर दिए जाएँ तो राष्ट्र का लोप समझना चाहिए। जीवन के विटप का पुष्प संस्कृति है। संस्कृति के सौंदर्य और सौरभ में ही राष्ट्रीय जन के जीवन का सौंदर्य और यश अंतर्निहित है। ज्ञान और कर्म दोनों के पारस्परिक प्रकाश की संज्ञा संस्कृति है। भूमि पर बसने वाले जन ने ज्ञान के क्षेत्र में जो सोचा है और कर्म के क्षेत्र में जो रचा है, दोनों के रूप में हमें राष्ट्रीय संस्कृति के दर्शन मिलते हैं। जीवन के विकास की युक्ति ही संस्कृति के रूप में प्रकट होती है। प्रत्येक जाति अपनी अपनी विशेषताओं के साथ इस युक्ति को निश्चित करती है और उससे प्रेरित संस्कृति का विकास करती है। इस दृष्टि से प्रत्येक जन की अपनी अपनी भावना के अनुसार पृथक पृथक सांस्कृतिक राष्ट्र में विकसित होती हैं, परंतु उन सब का मूल आधार पारस्परिक सहिष्णुता और समन्वय पर निर्भर है। ये आपका प्रथम जिसका वाचन हमने किया। अब इसकी व्याख्या को समझेंगे। तो प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक ने जो राष्ट्र का तीसरा अंग है संस्कृति, उसको परिभाषित किया है कि किस प्रकार भूमि और जन के पश्चात राष्ट्र के निर्माण में संस्कृति का योगदान होता है। तो राष्ट्र के तीसरे अंग संस्कृति का वर्णन करते हुए वासुदेव शरण अग्रवाल जी ने कहा है कि मानव सभ्यता का दूसरा नाम संस्कृति है। इसका निर्माण मनुष्यों द्वारा अनेक युगों की दीर्घावधि के दीर्घावधि में किया गया है। संस्कृति का निर्माण अचानक नहीं हो जाता। इसका निर्माण युगों युगों से चली आ रही परंपरा, रीति रिवाज आदि से संस्कृति का निर्माण होता है। तो इसका निर्माण मनुष्य के जीवन में उसकी क्रिया विधि के अपने कार्य किस तरह संपादित करता है, कैसे उसका रहन सहन है, ये सब मिलकर संस्कृति का निर्माण करते हैं। तो जीवन का उसी प्रकार से अभिन्न और अनिवार्य अंग है संस्कृति, जिस प्रकार से जीवन के लिए श्वास प्रश्वास अनिवार्य है। श्वास प्रश्वास यहाँ पर शब्द आया हुआ है, जिसका अर्थ है कि हम जिस प्रकार जीवन के लिए सांस को लेते हैं और निकालते हैं, उसी प्रकार राष्ट्र के निर्माण में भी संस्कृति अनिवार्य है और वह उसी परिप्रेक्ष्य में देखते हैं जिस प्रकार जीवन के लिए सांस लेना और निकालना अनिवार्य होता है। वस्तुतः वास्तव में संस्कृति मनुष्य का मस्तिष्क है और मनुष्य के जीवन में मस्तिष्क सर्वाधिक महत्वपूर्ण अंग होता है। मस्तिष्क के द्वारा ही हम सारे कार्य को संपन्न करते हैं। यदि मनुष्य का मस्तिष्क स्वस्थ नहीं होता है तो उसे हम मानसिक विक्षिप्त की संज्ञा दे देते हैं। तो संस्कृति उसी प्रकार महत्व रखती है जैसे मनुष्य के जीवन में उसका मस्तिष्क, क्योंकि मस्तिष्क के द्वारा ही शरीर का संचालन और नियंत्रण होता है। मस्तिष्क की मृत्यु हो जाने पर व्यक्ति को मृत घोषित कर दिया जाता है। भले ही उसका संपूर्ण शरीर भली भांति कार्य कर रहा हो, लेकिन अगर मस्तिष्क को मृत्यु हो जाती है तो वह व्यक्ति निष्प्राय हो जाता है। मस्तिष्क से धड़ रहित व्यक्ति को व्यक्ति नहीं कहा जा सकता। तो कह सकते हैं कि बिना मनुष्य के मस्तिष्क के बिना मनुष्य की कल्पना नहीं की जा सकती, उसी प्रकार संस्कृत के बिना भी मानव जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती। इसलिए संस्कृत के विकास में, उसकी उन्नति में, किसी राष्ट्र के विकास में उसकी उन्नति और समृद्धि और वृद्धि निहित है। अतः जब तक किसी राष्ट्र की संस्कृति उन्नत नहीं होगी, विकसित नहीं होगी, तो वहाँ की समृद्धि, संपन्नता और उसकी प्रगति नहीं हो सकती। यह सब वहाँ की संस्कृति पर ही निर्भर करता है। इस बात में कोई संदेह नहीं होता कि राष्ट्र के संपूर्ण स्वरूप में संस्कृति का भी उतना ही महत्वपूर्ण स्थान होता है जितना कि भूमि और जन का। भूमि और जन के पश्चात राष्ट्र का सबसे महत्वपूर्ण तत्व उसकी संस्कृति ही है। किसी राष्ट्र के अस्तित्व में संस्कृति के महत्व को इस बात से समझा जा सकता है कि यदि किसी राष्ट्र की भूमि और जन की संस्कृति, जन को संस्कृति से अलग कर दिया जाए तो एक समृद्धशाली राष्ट्र को मिटते हुए देर नहीं लगेगी। अगर मनुष्य को, जन को, भूमि को संस्कृत से हम अलग कर देते हैं तो निश्चित ही वह राष्ट्र पतन की ओर अग्रसर हो जाएगा, उसका पतन निश्चित है। तो एक समृद्धशाली राष्ट्र के निर्माण के लिए हमें संस्कृति को सुदृढ़ बनाना पड़ेगा और संस्कृति और मनुष्य ही एक दूसरे के पूरक हैं, क्योंकि यह साथ साथ एक दूसरे के लिए कार्य करते हैं। एक के ना रहने पर दूसरे का अस्तित्व समाप्त हो जाता है और दूसरा तत्वविहीन हो जाता है। इसलिए तो कहा जाता है कि जीवन रूपी वृक्ष का फूल ही संस्कृति है, जो जिस प्रकार अभी ऊपर बताया कि मनुष्य के शरीर का आधार मस्तिष्क है, उसी प्रकार जीवन रूपी वृक्ष का फूल संस्कृति है।
किसी समाज के ज्ञान और उस ज्ञान के प्रकाश में किए गए कार्यों के, कर्तव्यों के सम्मिश्रण, मेलजोल, मिलन से जो जीवन शैली उभरती है, जो जीवन जीने की कला निखरती है, जो सभ्यता विकसित होती है, पल्लवित होती है, वही संस्कृति है। उसी को हम संस्कृति कह सकते हैं। तो इस प्रकार संस्कृति की परिभाषा कह सकते हैं कि मनुष्यों के कर्तव्यों, ज्ञान और उस ज्ञान के प्रकाश के द्वारा पल्लवित जीवन शैली सभ्यता विकसित होती है, उसे संस्कृति कहा जा सकता है। समाज ने अपने ज्ञान के आधार पर जो नीति या जीवन का उद्देश्य निर्धारित किया है, उस उद्देश्य की दिशा में उसके द्वारा संपन्न किए गए कार्य कर्तव्य, उसके रहन सहन, शिक्षा व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था आदि को प्रभावित करना है, करता है, इसे ही संस्कृति कहा जा सकता है। तो समाज में रहते हुए व्यक्ति सामाजिक रूप से वहाँ के क्रियाकलाप, तौर तरीके सीखता है, शिक्षा से अपने ज्ञान का प्रसार करता है और शिक्षा के माध्यम से वह बहुत सी अन्यत्र जो वस्तुएँ हैं उनके बारे में ज्ञान प्राप्त करता है, जो आगे चलकर सब संस्कृति का आधार बनती हैं और इन्हीं के द्वारा संस्कृति के विकास में योगदान मनुष्य करता है। इन विशेषताओं से प्रेरित होकर प्रत्येक प्रत्येक राष्ट्र में अनेक जातियाँ रहती हैं। उन जातियों की अपनी अपनी विशेषताएँ होती हैं। आप लोग देखते होंगे, हमारे देश में विभिन्न धर्म के लोग रहते हैं, विभिन्न जातियाँ रहती हैं और उनके भिन्न भिन्न मान्यताएँ, प्रथाएँ होती हैं।
इन जातियों की अपनी अपनी विशेषताएँ होती हैं। अपनी इन विशेषताओं के आधार पर ही प्रत्येक जाति अपनी संस्कृति का निर्धारण करती है और वह उन विशेषताओं से प्रेरित होकर अपनी संस्कृति को विकसित करने का प्रयास करती हैं। परिणाम स्वरूप विभिन्न जातियों की विभिन्न भावनाओं के कारण ही विभिन्न प्रकार की संस्कृतियाँ विकसित होती हैं। किंतु अलग अलग संस्कृतियाँ विकसित होने के कारण हम एक उन्नतशील राष्ट्र का निर्माण नहीं कर सकते, जब तक कि उन संस्कृतियों के मूल में समन्वय, पारस्परिक सहनशीलता और सहयोग की भावना निहित ना हो। अगर भिन्न भिन्न संस्कृतियों के मूल में परस्पर प्रेम, सौहार्द, बंधुत्व की भावना, ये सब विकसित हैं और सभी राष्ट्र के निर्माण में सम्मिलित होकर सहयोग देने की प्रेरणा देती हैं, भावना प्रदान करती हैं, तभी एक सच्चे अर्थों में राष्ट्र के निर्माण की परिकल्पना कर सकते हैं। वही एक राष्ट्र का स्वरूप प्रदान करता है। इस प्रकार इस खंड की, इस पैराग्राफ की व्याख्या को आपने समझा। आशा है सभी छात्रों को समझ में आ रही होगी। जो भी समस्या आपको उत्पन्न हो, वह व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से आप अपनी समस्या का निस्तारण कर सकते हैं। और जो भी व्याख्या आपको बताई जा रही है, समझाई जा रही है, उस पर आधारित गद्यांश परीक्षा में पूछे जाते हैं और उन्हीं गद्यांशों का हम आगे विवेचन करेंगे जो परीक्षाओं में पूछे गए हैं। उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर आपको समय समय पर बताए जाएँगे। इसलिए आप सभी व्याख्या को अच्छी तरीके से समझें और व्याख्या करने के स्वयं कोशिश करें। बार बार पैराग्राफ को पढ़ें और स्वयं से उसकी व्याख्या विस्तार करने का प्रयास करें। आइए इसके उपरांत अगले पैराग्राफ को देखते हैं, उसकी व्याख्या को समझते हैं। जंगल में जिस प्रकार अनेक लता, वृक्ष और वनस्पति अपने अदम्य भाव से उठते हुए पारस्परिक सम्मिलन से अविरोधी स्थिति प्राप्त करते हैं, उसी प्रकार राष्ट्रीय जन अपनी संस्कृति के द्वारा एक दूसरे के साथ मिलकर राष्ट्र में रहते हैं। जिस प्रकार जल के अनेक प्रवाह नदियों के रूप में मिलकर समुद्र में एक रूपता प्राप्त करते हैं, उसी प्रकार राष्ट्रीय जीवन की अनेक विधियाँ राष्ट्रीय संस्कृति में समन्वय प्राप्त करती हैं। समन्वय युक्त जीवन ही राष्ट्र का सुखदायी रूप है। ये पैराग्राफ का वाचन किया गया। आइए इसकी व्याख्या को समझें। प्रस्तुत गद्यांश में वासुदेव शरण जी ने यह स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि पारस्परिक सौहार्द एवं एकता की भावना पर ही किसी राष्ट्र का जीवन निर्भर करता है। प्रत्येक देश की पृथक पृथक संस्कृतियाँ होती हैं, परंतु उन समस्त संस्कृतियों का अस्तित्व आपसी मेलजोल और एकता के भावना के सूत्र में ही निर्भर करता है। किसी भी राष्ट्र की विभिन्न संस्कृतियाँ जैसे जंगल, सागर, वृक्ष, लताएँ, वनस्पतियाँ, ये सब जो वसुंधरा पर प्राप्त होती हैं, मिलती हैं, ये सब उस राष्ट्र के नागरिक को सुखी जीवन व्यतीत करने में सक्षम होते हैं। वहाँ पर रहने वाले, निवास करने वाले व्यक्ति ही इन सब का आनंद लेते हैं, उपभोग करते हैं। तो वहाँ की संस्कृति को आगे बढ़ाने के लिए, विस्तार करने के लिए, सुखी जीवन व्यतीत करने के लिए उपयोगी होते हैं। यदि हम जंगल की स्थिति का अवलोकन करें तो हम देखेंगे कि किस प्रकार वहाँ की वनस्पति, लताएँ, पेड़ पौधे, घास फूस आदि सभी परस्पर मेल जोल की भावना से रहते हैं। अमरबेल का नाम आपने सुना होगा। किस प्रकार पेड़ में वह लिपट कर अपने को पल्लवित करती है, पोषित करती है और दूसरा वृक्ष उसको पोषण प्रदान करता है। तो एक मेल जोल की भावना वहाँ पर प्रकट होती है, प्रदर्शित होती है। वे एक दूसरे के विरोधी होने के स्थान पर सहायक बनकर कार्य करते हैं। वृद्धि और विकास में सहायक बनते हैं। जिस प्रकार विभिन्न नामों से पुकारी जाने वाली नदियाँ, गंगा, यमुना, बेतवा, चंबल, ये भिन्न भिन्न प्रकार के नाम हैं नदियों के, लेकिन अपना पृथक अस्तित्व भूल कर कि हम ये नदियाँ हैं, वे नदियाँ हैं, अपना अलग अलग अस्तित्व को भूल कर एक विशाल सागर का निर्माण करती हैं। अंत में समुद्र में मिल जाती हैं और एक विशाल सागर का रूप धारण कर लेती हैं। उसी प्रकार कोई भी राष्ट्र हो, वहाँ के नागरिकों के लिए यह आवश्यक है कि वे भी अपनी विभिन्न संस्कृतियों का अस्तित्व बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय संस्कृति को अत्यधिक महत्व दें। कहने का तात्पर्य ये है कि जिस प्रकार नदियाँ अलग अलग होने के बाद एक विशाल सागर का निर्माण करती हैं, उसी प्रकार अलग अलग संस्कृतियाँ होने के बावजूद भी हमें सिर्फ़ अपनी संस्कृति को सुदृढ़ नहीं बनाना है, बल्कि सभी मिलकर जो राष्ट्र की संस्कृति है उसको सुदृढ़ बनाना है, उसको मज़बूत बनाना है, उसको हमें सर्वोच्च स्थिति को प्रदान करना है। यदि राष्ट्रीय संस्कृति का अस्तित्व बना रहेगा तो राष्ट्र की विभिन्न संस्कृतियों संस्कृतियों का भी अस्तित्व सुरक्षित रहेगा, बना रहेगा। अतः राष्ट्रीय संस्कृति राष्ट्र के अस्तित्व के लिए भाषा, धर्म, जाति, संप्रदाय आदि जो हमारे समाज में भेदभाव पाए जाते हैं, मिलते हैं, इन सब भेदभावों को हमें भुला देना है। इनसे परे हटकर पारस्परिक सौहार्द, आपस में मेल जोल रखकर विविधता में एकता की भावना का परिचय देते हुए एक समन्वय की भावना को विकसित करना है, जिसके परिणाम स्वरूप ही हम किसी राष्ट्र के नागरिक को सुखद जीवन व्यतीत करने में सफल हो सकते हैं और राष्ट्र के स्वरूप का निर्माण सुचारू रूप से कर सकते हैं। और यही रूप जो समन्वय युक्त है, परस्पर बंधुत्व भावना है, ऐसी जीवन शैली ही राष्ट्र को सुखदाई बना सकती है। अतः हमें सच्चे अर्थों में अपने भेदभावों को भुलाकर पारस्परिक सौहार्द समन्वय की भावना को विकसित करना पड़ेगा, तभी राष्ट्र का निर्माण, राष्ट्र का स्वरूप विकसित हो सकता है। इस तरह इस पैराग्राफ की व्याख्या संपन्न हुई। आगे दो पैराग्राफ और हैं। इन दो पैराग्राफों को पहले वाचन करेंगे, तत्पश्चात इनकी व्याख्या करेंगे। तो आप लोगों को व्याख्या भली भांति समझ में आ रही होगी, ऐसा हमारा विचार है। जो भी परेशानी समस्या उत्पन्न हो, विषय अध्यापक से मिलकर उन समस्याओं को आप लोग दूर कर सकते हैं। शेष पैराग्राफ की व्याख्या अगले वीडियो में की जाएगी। सब्सक्राइब करें जिससे अगले वीडियो की सूचना आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद।